नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Dynalake Adventure पर। आज मैं आपको कुछ चीज़ों से रूबरू करवाना चाहता हूँ। जैसे कि आपको मालूम है कि हम नेचुरल Honey जो कि हम LugValley के एक दूर दराज के गांव Smallang के घने जंगलों से लाते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह से हम इस Honey को पैक करते हैं। तो दोस्तों, ये हमारे पास आधा किलो का, आधा लीटर का कांच का जार है और ये हमारे पास आधा लीटर का ही प्लास्टिक का जार है। लेकिन हम कांच के जार का यूज़ करना प्रेफर करते हैं क्योंकि ये टेस्टिंग में पाया गया है कि जब हम शहद को प्लास्टिक के जार में डालते हैं तो कुछ पार्ट जो प्लास्टिक का है वो शहद के साथ मिक्स हो जाता है, जो कि एक स्वास्थ्य के लिए अच्छी बात नहीं है। इसलिए हमने कांच के जार का यूज़ करना प्रेफर करा। तो हम आपको बताते हैं कि हम किस तरह से इसमें शहद की पैकिंग करते हैं। अब आप देखिए, ये हमारे पास कांच का जार है और ये इसका ढक्कन है। ढक्कन में जो है हमने इसके अंदर जो एक वाइट जो एक पार्ट है, ये इसकी सीलिंग है। सीलिंग का यूज़ इसमें इसलिए किया जाता है ताकि यहाँ पर शहद की लीकेज ना हो सके। और इस ढक्कन को यूज़ करने से पहले हम ये फॉइल का यूज़ करते हैं। फॉइल के दो पार्ट्स है, एक ये थोड़ा सा रफ पार्ट है और दूसरा स्मूथ पार्ट है, जो एक शाइनिंग पार्ट है। ये जो शाइनिंग पार्ट है इसको हम ऊपर की तरफ को रखते हैं और इसको प्रेस, गरम प्रेस से यहाँ पर प्रेस करते हैं ताकि ये इसके साथ चिपक जाए। तो जब ये चिपक जाता है तो जो भी Honey हमारा इसके अंदर होता है उसको अगर आप उल्टा भी करोगे तो ये बिल्कुल भी गिरेगा नहीं। और उसके ऊपर से फिर हम ये ढक्कन लगा देते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सब पूरा प्रोसेस करने के बाद हमारा Honey बॉटल कुछ इस तरह से दिखता है। अभी देखिए, ये Honey बॉटल पूरा कंप्लीट पैक्ड है। अगर मैं इस Honey बॉटल को रिवर्स भी कर दूं तो भी जो Honey, अगर आप इसको पूरी रात भी ऐसा रखोगे तो सुबह तक एक भी बूंद, छोटा सा भी जो इसका पार्ट है वो बाहर नहीं आएगा। तो ये जो है एक बेस्ट पैकिंग है Honey की। तो दोस्तों, अब मैं आपको ये बताऊंगा कि जिस प्रोसेस से हम Honey बताते हैं, Honey को निकालते हैं, कैसे हमने Honey को पैक करा, ये तो मैंने आपको बता दिया। लेकिन अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये Honey हम निकालते कहाँ से है और क्या प्रोसेस रहता है कि Honey बीज उस पर्टिकुलर जगह पर आए और Honey को वहाँ पर इकट्ठा करा। तो हमारे लोकेलिटी में उसको बोलते हैं ढंढोर। ढंढोर माने एक एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसी जगह जहां पर जो है Honey बीज Honey को कलेक्ट कर देगी, जिसको कि हम बोल सकते हैं कि ये एक Honey को कलेक्ट करने के लिए उसका घर है।
जिसको हम बोलते हैं लोकेलिटी में ढंडोर। तो ढंडोर को जो रखने का जो एक बहुत सूटेबल जो टाइम माना गया है हमारे पूर्वजों द्वारा, वो अप्रैल मंथ का माना गया है। और इसका जो पूरा का पूरा जो हनी फॉर्मेशन का जो प्रोसेस है, वो लगभग आठ महीने का होता है। ये अप्रैल में स्टार्ट होता है और नवंबर मिड तक जो है हनी को पूरी तरह से हार्वेस्ट किया जाता है। तो इस बीच में क्या होता है कि ये जो हनी के लिए जो एक घर जो बनाया जाता है सॉरी ये हनी बीज के लिए जो एक घर बनाया जाता है, वो एक स्पेशल लकड़ी का बनाया जाता है और उसमें आ, लाल मिट्टी और गोबर की लिपाई की जाती है और उसमें एक छोटा सा होल रखा जाता है जो कि एक दरवाजे का काम करता है हनी बीज के लिए।